तो सिद्धू मुसेवाला के हत्याकान को लेकर के नए खुलासे हो रहे हैं अभी इस वक्त जो खबर आ रहे हैं वो ये कि पटियाल गैंग जो है उसका बबबर खालसा से संबंद है और बबबर खालसा को जो चला रहा है पाकिस्तान में बैट करके रिंदा जो डोजियर न्य करके और तिहार जेल तक इसके तार जुड रहे थे कहा ये जा रहा था कि तिहार जेल के अंदर ही काला जठेडी लारेंस विस्नोई ग्रूप जो है उसने मिल करके इस हत्या की साजिश को अंजाम दिया था और इसमें एक शारुख नाम के सक्स का मोबाइल फोन भी स्पेश सुरक्षा व्यवस्ता चाक चौबंत की जा रही है आप देखिए सेकड़ों की संख्या में अब पुलिस के लोग हैं यहाँ पर और हजारों की संख्या में अब लोग जुटना शुरू हो गए हैं सबसे बड़ा सवाल है कि क्या मूसे वाला का पोस्टमार्टम हुआ कब त सिफारिस की है और नियाइक आयोग जांच करिकलिंग इस बीत देखिए जमावडा लगातार बढ़ता चला जा रहा है मूसे वाला के घर के बाहर सुरक्षा चाक चौबंत की जारी क्यूंकि इस पूरे इलाके में एक सिंगर के तौर पर बहुत जादा मशूर थे वो लोग उनके घर आ रहे हैं कई ऐसे युवा वर्क के जादातर लोग हैं जो उनके घर आ रहे हैं श्रद्धानजली देने आना चाहते हैं लेकिन अभी उनका शव जो है वो उनके घर तक नहीं आया है आनंतिवारी कह रहे थे कि पोस्ट मार्टम से पहले कुछ मांगे थी उनके प पहले में ये भी कहा है कि जब वो घर से निकल रहते तभी एक कोरोला कार ने उनका पीछा करना शुरू कर दिया था इस वक्त तस्वीर ने फिर देखिए सैकड़ों की संख्या में पुलिस के जवानों को तैनात किया जा रहा है शायद शाम तक कोई बाचीत प्रशासन के बीच लगातार हो रही है शाम तक पोस्टमार्टम के बाद अगर शव यहां आता है तो यहां से थोड़ी दूर पर ही शमसान घाठ है वहां पर उनका अंतिम संसकार क्या जाए लेकिन इस बाबत अभी तस्वीर साफ नहीं आनंद तिवारी हमारे सहयोगी हमसे जुड़के के पास हैं क्या पुलिस अधिकारियों से सुरक्षा अधिकारियों से कोई बातचीत हुई है क्या उनका पोस्टमार्टम होगा आज और क्या वो उनका उनका जो अम्रित शरीर है उसको घर लाया जाएगा और उससे पहले में आपको सीजी तस्वीर दिखाना हो देखिए यह वो सफेद रंग की बलेरो कार है जिसमें हमला वर सभार थे जिसमें वो सार्प सूटर सभार थे जिनोंने इस गाड़ी का इस्तमाल करा विक्की जो मुस्यवाला है उनके मडर के लिए इस गाड़ी पर इसी गाड़ी से फाइरिंग की गई ताबर तोड इस गाड़ी का नंबर हमारे देखिए सयोगी चमन आपको दिखा रहा है डी एल वन जीरो सीटी जीरो वन नाइन सिक्स इसके ऑनर से भी अभी निउस एटीन ने बात की ती आरून आपने खुद इनके ऑनर से बात की ती इस गाड़ी के उन्होंने कहा था कि मेरी गाड़ी का नंबर का मिस्यूज हुआ है देखिए इस गाड़ी के अंदर हमला वर सबार थे इस सफेद रंकी बलोरों के अंदर जो बिल्कुल टार्गेट से जो सिद्दू मूसे बाला है उनकी जो बाजू में ही जो थार खड़ी इसके पहले ये दूसरे थाने में खड़ी थी और अब कयास लगा जाना है कि इसकी फोरंसी जांज जो है वो कराई जाएगी हलकी एक राउंड की जांज इसके अंदर हो चुगी जिस तरह से इस गाड़ी के हलात अंदर से नजर आ रहे हैं देखिए और इसी में हमला पर ज साथ साथ एक और गाड़ी थी कोरोला की बात की जा रही थी क्या वो गाड़ी भी पुलिस लेके थाने में आई है कि वहां जब सबेरे हम गहे थे तो सिर्फ जो जीप थी जिसमें सिदुम उसे वाला थे उसी जीप को मैंने देखा था दूसरी गाड़ी आए क्या पोस्ट म होटम होगा आज हो रहा है और क्या शाम तक बॉड़ी उनकी यहां पर घर पे आएगी क्या हो रहा है वहां पर प्रशासन से उनके परिवार के बीच बाचित जो रहा है उसका नतीज़ा क्या निकला कि यह पांच डॉक्टरों का जो पैनल है वो सिद्दू मुसेवाला का पोस्ट मनम करेगा बकायदा उसकी वीडियोग्राफी भी कराए जाएगी जो सोर्स बता रहा है एक तरीके से बोड के जरीए जो है वो पोस्ट मनम के जाएगा ताकि कोई कमी विशी ना रह जाए और प्रोफेस्टर तरीके से जो मेडिकल एक्जामिनेशन होता है जो काफी जादा महत्पुर होता है कोई भी क्राइम आगा तो जैसा कि आनंद बता रहे थे कि पोस्टमार्टम होगा लेकिन सवाल अब यह है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या आता है सामने निकल कर हलाकि लॉरेंस विस्नोई गैंग ने भी ये बात स्वीकार कर लिए जिम्यदारी ले लिए हत्या की और पुलिस भी उसी थेओरी को आगे बढ़ा रही है तो किस तरह से हत्या की साजिश केतार कैनडा से लेके तिहार तक जुड़े थे कैसे लॉरेंस विस्नोई ग्रूप ने राइवलेरी के तहट उनकी हत्या की है सिद्धू मूसेवाला की पहले भी जैसे कि उनके पिता खुद कह रहे हैं कि पहले भी धमकी मिल रही थी और ग्रूप से धमकी मिले यह पूरा वाकिया जो है जो पंजाब के सिंकर है उनको एक्स्टॉर्सन मनी देने के लिए बाद किंग्डम में यानि इंग्लेंड में भी उनके गाने चार्ट बस्टर थे उनके गाने टॉप 10 में शामिल किये जाते थे न्यूजी लेंड में उनके गाने सुने जाते थे तो काफी अच्छा खासा पैसा भी वह कमाते थे रसुकदार थे उनसे फिरवती मांगने के लिए विसनोई ग्रैंग ने भी कई बार फोन किया था उनको तो एक तरह से इस साजिस के पीछे कौन से तार हैं कहां कहां जुड़े हैं और किस किस इंगल पर पुलिस जाच कर रही है हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में तफसील से बताते हैं ये सिंगर सिद्धु मूसेवाला पर हमले से ठीक पहले की सीसी टीवी तस्वीरे हैं सीसी टीवी की इन तस्वीरों में पहले सिद्धु की काली गाड़ी दिखती है और ठीक उसके पीछे एक सफेद कार नजर आती है कार की इन तस्वीरों के सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड होने के थोड़ी देर बाद ही सिद्धु मूसेवाला पर जानलेवा हमला हुआ और मौके पर ही उनकी मौत हो गई लेकिन अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या पंजाब में हुए इस हाई प्रोफाइल मडर के साजिश साथ समंदर पार से रची गई क्या मूसावाला के मडर का प्लैन कनाड़ा में बनाया गया सिद्धु मूसेवाला की हज्या के जिम्यदारी जिस गोल्डी बराड ने ली है वो फिलहाल कनाड़ा में बैठा है कनाड़ा से उसने फेस्बुक पोस्ट पर लिखा आज जिस सिद्धु मुसेवाला का काम हुआ है उसके जिम्मेदारी मैं गोल्डी बराड सचिन बिश्णोई और लॉरेंस ग्रुप लेते हैं न्यूज 18 को एक्स्क्लोजिव जानकारी मिली है कि गोल्डी बराड गैंगस्टर लॉरेंस बिश्णोई का बेहत खास है लॉरेंस बिश्णोई पंजाब के बिश्णोई गैंग का सरगना है जो इस वक्त दिल्ली की तिहार जेल में बंद है लॉरेंस बिश्णोई की गैर मौजूदगी में बिश्णोई गैंग को सचिन बिश्णोई समाल रहा है विश्णोई गैंग से सिंगर सिध्धू मूसेवाला की पुरानी अदावत को ही इस हध्याकांट के पीछे की वजह बताया जा रहा है ये जो इंसीडेंट है ये एक इंटर गैंग राइवल्री का केस लगता है क्योंकि इनके जो एक मैनेजर है शगन प्रीत इनका नाम आया था जो विक्की मिड्डू खेड़ा वाले मर्डर केस में वो अभी विदेश में आस्ट्रेलिया में निकल गए हैं तो उसका रियक्शन में जो लॉरेंस विश्णोई और लॉरेंस विश्णोई गैंग का इसमें हाथ है न्यूस एटीन को मिली एक्स्क्लूजिव जानकारी के मताबिक पिश्णे साल आठ अगस को मोहाली में विक्के मिद्दुखेडा की हच्चा की गई थी विक्की पंजाब के गैंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई के बेहत करीबी थे हच्चाकान में सिद्धू मूसेवाला के मैनेजर शगन प्रीत सिंग का नाम सामने आया था फुलिस मेनेजर तक पहुँच पाती उसके पहले ही वो भारत से आउस्ट्रेलिया फ्रार हो गया और अब माना जा रहा है कि विक्की मिद्दुखेडा की मौत का बतला लेने के लिए ही विश्णोई गैंग ने सिंगर सिद्धू मूसेवाला को निशाना बनाया लोग हमें जो भी कहें लेकिन इसने हमारे भाई विक्की मिद्दुखेडा की हत्या में मदद की थी हमने अपने भाई का बतला ले लिया है मैंने इसे जैपुर से कॉल करके कहा था कि तुमने घलत किया इसने मुझे कहा था कि मैं किसी की परवार नहीं करता तुम जो कर सकते हो कर लो मैं भी हत्यार लोट करके रखता हूँ और आज हमने अपने भाई विक्की का इंसाफ ले लिया है मुसेवाला की जिस तरह से हत्या की गई है उससे ये अंदाजा लगाय जा रहा है कि हमलावरों ने टार्गेट करके वारदात को अंजाम दिया है वारदात वाली जगहे पर जिस गाड़ी से हमलावर पहुँचे थी उसके नंबर प्लेट फरजी मिले है गाड़ी के अंदर से पंजाब नंबर की प्लेट मिली है जबकि वारदात के वक्त गाड़ी पर दिल्ली नंबर की प्लेट लगी थी यही नहीं पुलिस को मौके से AN-94 राइफल से चली तीन गोलियों के खोखे मिले हैं जो इस जाच में नया एंगल दे सकते हैं क्योंकि पंजाब के गैंग वार में ये पहला मौका है जब अबराधियों ने AN-94 का इस्तिमाल किया है तो जैसा कि आपने देखा कि किस तरह से इस हत्या के साजिश के तार विदेश तक जुड़े हैं लॉरेंस विस्नवी ने गोल्डी बरार से बात की है कैनड़ा तक ये क्या पूरी खबर है और उसमें क्या इस्पेशल सेल जो जाच कर रहे है मोबाइल की और पंजाब पुलिस ने क्या कुछ खंगाल के अब तक निकाला है आनन्द जी देखिया अरून जैसे हम सुबे से लगातार बता रहें कि वर्चूल नंबरों को जड़ी है जो देश की सबसे अती सम्वेदन सिल तिहार जेले वहां से ना केबल लारेंस विस्नोई काला जठेडी और शाहरूक इन तमाम लोगों ने वर्चूल नंबरों से दिली से कन गनाड़ा में बात की थी और इसी बात को लेकर मकोकम में जो काला जठेडी और काला राना है उससे इस वक्त इससायकार के दब्तर में पूस्ताज की जारी है?" कि इस अत्यागान के पहले से ये पूस्ता जारी थी लेकिन जिस तरह से कल सिद्दू बूसा खेड़ा का कतल हुआ उसके बाद अब इस पार्ट पर भी इन्वेस्टिकसन कर रही है अरून एक और जानकारी आ रही है दिल्ली पुलीस इस पेशली पंजाब पे लगातार काम कर थील्ले पंजाब में गैंगिस्टर से जुड़े जितने माम ले दे चाहे लारेंस विपी पतार कामामला हो या फिर खालिस्तानी टेर्रिस्टों का मामला हो जिस पेशली है गर भी थीली बीक्रीया और जिसके बाद और पंजाब्पुले से इस पूरे मामले की जालत कर पर दिल्ली पुलिस की जो एंटी टेरर यूनिट की तोर पर खाम करती है तो देखना होगा आने वाले वक्त में कितनी जल्दी सार्फ सूटर पकड़े आते हैं और इसमें पंजाब पुलिस कोशिच यही करेगी कि वो जल्द से जल्द जो सार्फ सूटर है जो बदमास है जि किन-किन नंबरों के जरीय उन्होंने वर्चूल नंबरों को जरी cantbop की कैसे पूरी conspiracy रची गई कहां पे इसकी प्लानिंक रची कितनी आ ti हुई और इस बार किस तरह से जो हमना वरते वो सफल हो पाए जी आनंद दीपक बिष्ट की खवर ये भी है कि इस बार अप एक शक्रित रूप से इस इस इलाके में कभी ना आने वाले हत्यारे जो भाड़े के हत्यारे शार्फ सूटर है उनका इस्तेमाल किया गया था क्योंक पर भेजे गए थे ताकि उनकी पहचान उनकी मूवमेंट के बारे में उनको जानकारी न मिल पाए सबसे बड़ी बात है कि लॉरेंस विस्नोई ग्रूप ने शोशल मीडिये के जरिए ये पूरी जिम्मदारी अपने सिर्फ पर लिए कि उसने ही इस साजिश को अंजाम दि अब है कि पंजाब में पहली बार एन-94 नामके सोफिस्टिकेटड वेपन का इस्तेमाल हुआ है कुछ दिन पहले RPG का इस्तेमाल उसके बाद RDX मिलने की बात और अब एन-94 का इस्तेमाल हुआ है ताबर तोड़ गोलियें चला करके सिद्धू की हत्याकल शाम को की गई थी इस पूरे मामले में आठ लोगों को संदिक दमान कर हिरासत मिलिया गया है उनसे पूछता चल रही है और हो सकता है कि उनसे कोई ऐसा क्लू मिले कोई ऐसा सबूत मिले कोई ऐसा सिरा मिले जिसको पकड़ करके पंजाब पुलिस इस पूरे मामले का पटाकशिप करे इस पू एन नाइन्टी फोर राइफल से ताबर तोड़ फाइरिंग कर पंजाबी सिंगर सिद्धु मुसेवाला की हत्या कर दी गई मुसेवाला के शरीर को गोलियों से चलनी कर दिया गया सिद्धु मुसेवाला साथियों के साथ गाड़ी सजा रहे थी घर से करीब पाँच किलो मिटर दूर ही मुसेवाला को गोलियां मार दी गई मुसेवाला खुद जीब चला रहे थी उन पर करीब तीस से चालीस फाइर किये गए वाइरिंग इतनी ताबड तोड हुई कि मुसेवाला अपनी सीट से हिल तक नहीं सके घर से निकले शाम को करीब साड़े चार बजे तो उसके बाद करीब साड़े पाँच बजे करीब 5.30 पीम ये अपनी गाड़ी में जा रहे थे ये खुद ड्राइव कर रहे थे इनके साथ दो प्राइवेट लोग थे और इनके पीछे एक गाड़ी थी और दो गाड़ियां सामने से आई और उसमें फिर फाइरिंग हुई और फाइरिंग में इनको बुलेट इंजिरी हुई और जब इनको हस्पिटर ले जाया गया देन ही वस डेकलियर ब्राइड देड मुसेवाला के शरीर पे लगी एक एक गोली पंजाब सरकार की मान सरकार के लिए चैलेंच है महज एक दिन पहले पंजाब सरकार के आदेश पर मुसेवाला की सिक्योर्टी में कमी की गई थी अब पंजाब पुलिस मुसेवाला के डेड बॉडी को खेर कर खड़ी है पंजाब के मनसा जिले के जवाहर के पास इसी गाड़ी में मुसेवाला सवार थे हमलावरों ने खेर कर गोलिया मारी और ये तै किया कि मुसेवाला बच ना पाए और उसके बाद सीसी टीवी में दिख रही इन दो कारों में हमलावर फरार हो गए ये वेडियो हमने से ठीक पहले का है आगे आगे सिद्धू की कार जा रही है और पीछे सफेद गाड़ी में हमलावर थी शाम साड़े साथ बजे मौका देखते ही हमलावर ने सिद्धू की गाड़ी पर ताबर तोड हमला कर दिया यूज जटीन को मिली जानकारी के मताबिक हमलावर ने एन-94 राइफल का महों सीदे मुझे वाला की तरफ खोल दिया सबसे पहले तो मैं पूरी वारदात आपको दिखा देता हूँ कहां कैसे हुई यहां से गोलियां चलना शुरू ही थी और जाते जाते उनकी जो जीप है वहां पर रुकी और वहां पर ताबर तोड़ गोलिया चलाएगे देखिए एक गोली का निशान देखिए यहां पर है यह मंदिर के ठीक बगल की दीवार है और रेड कलर का जो इंट होती है चुना लगा हुआ है लेकिन इट दिखाई दे रही है एक गोली वहां पर लगी थी दूसरी अगर मैं गोली की बात करूंती है सामने देखिए गे चली तो यह जो जो गोली चली है एक निशान यहां पर देखिए यहां पर गोली चली यहांप लोगी चली तो यहां जो गोली चली ही और कल सामने वो जो खर है वहाँ पर CCTV फूटेज लगा हुआ है चौक के ठीक पहले और वहां से ही जो गाड़ियां निकली थी कैसे उनकी रेकी की गई थी और कैसे उनके आगे गाड़ियां निकल गई थी और उन्होंने घात लगा कर उपर हमला किया अस्पताल ले जाने से पहले सि लाड़ी बरामत कर लिए कैसे हुई वार्दा जुदो सिद्धू मुस्याली गड़ी के पास आए हम हमने पार देखे पहले सब्सक्राइब नकाला गड़ी से अच्छा से बहुत जादा ने में प्रसंट जाखनी सिया तो दूजे मुंडे ठीक सिए पढ़ा प्रसंट हुई लेकिन आगे जाकर उन्होंने दोनों गाड़ियां छोड़ दी और एक अल्टो कार को गन पॉइंट पर लूटकर फरार हो गए यह साइड से गोलियां चला गए इधर से गोलियां चलाई गई यानि हत्यारे यहां थे यहां से गोलियां चलाई गए इसलिए इनका जो निशाना है वो सिद्धू मूसे वाला था और डाइरेक्शन अगर गोलियों की आप देखेंगे तो वो उनकी तरफ लक्ष करके था आप देखिए गोलियों के निशान कितने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस इसके अलावा अगर आप देखिए तो यहां से भी उनकी तरफ डाइरेक्शन की तरफ गोलियां है 11, 12, 13 यह इधर हैं और साइट से भी जो गोलियां चलाई गई ज़ादा तर उनको लक्ष करके चलाई गई आप देखिए यहां पर भी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यह सारी गोलियां चलाई गई सिद्धू मुसे वाला को लक्ष करके और यहां पर देखिए वो ड्राइब कर रहे थे और इस सीट पर बैठे हुए थे आखें उनकी खुली हुई थी, उल्टी किया उन्होंने जब उनके उपर गोली चली तो यह देखिए टायर जो है, दोनों पंक्षर हैं, दोनों टायर पर गोलियां चलाई गई थी, तीस से ज़्यादा गोलियां चलाई गई थी और यह जीप, इस वक्त मांसा थाना नंबर एक सिटी थाना नंबर एक में रखी हुई है, अनुशंधान जाच का केंद्र यह गाड़ी भी है, चुकि नमूने लिए जाते हैं फोरेंसिक जाच के लिए और आगे की फरदर जाच के लिए भी चाहे बलड का नमूना हो, या फिर गोलियों के खोके का नमूना हो, या फि इतने बोर की थी, कौन सातियार था, इसके खोके भी कुछ अंदर से मिले हैं, तो सिद्धू मूसेवाला मर्डर केस में एक नया खुलासा भी हुआ है, उनके एक दोस्त ने बताया है कि सिद्धू मूसेवाला ने भी पिस्तॉल रखी हुई थी, और जब अपराधियों ने उपर ताबर तोड हमले किये, तो उन्होंने भी फाइरिंग की थी, इस तरह खबर आ रही है, पुलिस ने वो पिस्तॉल उनकी गारी से ही बरामत की है, लेकिन इसके पीछे, जिस सबसे बड़े गैंग का हाथ सामने आ रहा है, वो है लॉरेंस विस्नोई, जिसने विस्नोई गैंग बहुत बड़ा गैंग है, और उसका सरगना लॉरेंस विस्नोई बहुत कम उमर का है, लेकिन तिहार जेल में बंद है, सचिन विस्नोई उसके बिहाब पर पूरे देश में इस गैंग को ऑपरेट करता है, खास दोर से पंजाब और दिल्ली में, हमारे दोर से अकान के पीछे गैंग वर कि आश्यंका जताई जा रही है, उसे बाला की तो लक्ती पटी प्टी हाल गैंग और लॉरेंस विश्नोई गैंग में कौन कौन से गैंग्स्टर शामिल है यह इस वक्त हम आपको बताते हैं ये दो पंजाब के गैंग जो की सक्रिये बाते सामने आ रही है अब इसमें है लकी पटियाल जो की सरगना है इसमें कौन सरगना है गैंक्टर सचिन विश्णोई जुड़ा है जो की बाहर सलाकों के पीछे कहा जा रहा है कि पंजाब पुलिस उस सचिन विश्णोई से पूस्ताच कर सकती है गैंक्टर नीरज शामिल ह किसमें लकी पटियाल गैंग बिया अब इसके बाद में बताऊंगे आपको काला जठेडी शामेल है विश्णोई गैंग बे और यहां पे कौन है चसका जुड़ा हुआ यह सब जो मैं नाम बता रही हूँ आपके सामने यह टॉप बोश्च चेहरे हैं और जो पुलिस के शिक सक्रियता हमें पटियाल गैंग में देखने को मिलती है और कई मामलों में इसकी सनलिपता इसके अलावा विश्णोई गैंग में गैंग्स्टर गोल्डी बरार भी सदस्य है और इसकी भी सनलिपता कई मामलों में सामने आचुके गुर्पिरीत ओर्फ बाबा यह कहां पे ल अल्ला गैंग के लोग भी शामिल है इसमें लकी पटियाल गैंग में तो गैंग शर नरेश शेटी जो है वो लॉरेंस विश्णोई गैंग का सदस्य माना जा रहा है यह हम पूरे पंजाब की स्थिति हम आपको इस वक्त बता रहे कि गंग कल्चर वहां पे क्यूं हावी है औ कि दे ग्राउंड जिरो पे लिए चलते अरुन इस वक्त मेरे साथ है और आपको ग्राउंड जिरो की सिच्चाई बताएंगे यह सवाल हम इसलिए उठा रहे है क्योंकि जिस तरह से रेकी की केगी जिस तरह से ब्योस्था के तहत जब वो अपने घर से निकले मुसे वाला तब से ले करके उनके पीछा करती हुई गाड़िया दिखाई दी पेश कर रहे हैं पंजाब पुलिस ने हर्याना हेमाचल दिल्ली को भी सतर कर दिया है और दबिश देनी शुरू कर दी है पंजाब की सरकार और पुलिस के लिए ये बड़ी चुनोती है मुसे वाला की हत्या के बाद पंजाब सरकार दबाव में है इसलिए मुसे वाला की हत की बात मीडिया से बात करने खुद जीची पी सामने आए एक इंटर गैंग राइवल्री का केस लगता है लॉरेंस विश्णोई गैंग का इसमें हाथ है और इसकी जिम्मेदारी जो है वो लकी उन्होंने ले ली है उनकी गैंग के कैनेडा से केस का इन्वेस्टिकेशन चल र एक SIT बनाने के लिए IG रेंज को मेरी तरफ से कह दिया गया है यह जब अपने घर से निकले शाम को करीब साड़े चार बजे तो उसके बाद करीब साड़े पांच बजे करीब 5.30 पीम यह अपनी गाड़ी में जा रहे थे यह खुद ड्राइव कर रहे थे इनके साथ दो प इनके पीछे गाड़ी थी और दो गाड़ियां सामने से आई और उसमें फिर फाइरिंग हुई और फाइरिंग में इनको बुलेट इंजरी हुई और जब इनको होस्पिटर ले जाया गया देन ही वस डिकलेर ब्रॉट डेट तो यह जो इंसीडेंट है यह एक इंटर राइवल्री का केस लगता है क्योंकि इनके जो एक मैनेजर है शगन प्रीत इनका नाम आया था जो विक्की मिद्डू खेड़ा वाले मर्डर केस में वो अभी विदेश में आस्ट्रेलिया में निकल गए हैं तो उसका रियक्शन में जो लॉरेंस विश्णोई और लॉरेंस विश्णोई गैंग का इसमें हाथ है तो कमांडो इनके पास थे लेकिन जब यह गए तो दोनों कमांडो को साथ नहीं लेके गए थे घर पर छोड़के गए थे और रादर यह कह गए थे कि अब आपको आने की ज़रूरत नहीं है इनके पास एक प्राइवेट बुलेट प्रूफ गाड़ी थी वो भी नहीं लेके गए थे तो यह जो फैक्ट है यह मैं आपके ध्यान में लाना चाहूँगा बच गया और सरकार ने उसे सजा नहीं दी इसलिए हत्या को अंजाम दिया है जेल में रहके जिसको पुलिस ये मानती है खुफिया जेंसी सुरक्षा जेंसिया मानती ही कि उनको काबू कर लिया गया अब उसे कोई खत्रा नहीं वो जेल में रहके भी इस तरह की बड़ी वारदात या हत्या की साजिश को अंजाम दे सकते हैं मुशे वाला की जिस तरह से हत्या की गई उससे अंदाजा लगाये जा सकता है कि हमला वरोणी टारगेट करके वारदात को अंजाम दिया है विश्णोई गैंग के विरोधी कैम्प को सिद्धू मुसे वाला सपोर्ट कर रहे थे ये बात विश्णोई गैंग को खटक रही थी इसी वजह से सिद्धू मुसे वाला लॉरेंस विश्णोई गैंग के निशाने पड़ था इस वक्त गेंग्स्टर लॉरेंस विश्णूई जेल में बंद है बताया जा रहा है कि मुसेवाला की हत्या के बाद पंजाब पुलिस ने इस एंगल से जाच शुरू कर दी है सिद्धू मुसेवाला हत्या कांड को लेकर बड़ी खबर आ रही है देहरादून से यानि उत्तरा खंड से तार जुड़ते हुए नजार आ रहे है पंजाब पुलिस की एक टीम देहरादून पहुंची है जहां से एक संदिक दिव्यक्ति को हिरासत में लेकर उससे पूछताच की जा रही है शक है कि वो शार्प सूटर हो सकता है या फिर इस हत्याकांड की कड़ी का एक एहम हिस्सा हो सकता है पंजाब पुलिस की एक टीम उतराखंड पहुंची है देहरादून पहुंची है जहां सिद्धू हत्याकांड से जुड़े एक व्यक्ति को ऐसा माना जा रहा है कि हिरासत में लेकर पूछताच कर रही हमारे सहयोगी आनंद इस वक्त हमारे साथ लाइब जुड़े आनंद क्या खबर है इसमें और क्या पुखता जानकारी आपके पास है इस बावन जिले कि बिल्कुल देहरादून से एक शक्स को डिटेन किया गया वहीं एक और जानकारी आरूनी आ रही है कि जो हमला वर्त है वो राजिस्थान की तरफ उन्होंने मूवमेंट करी है इना राजिस्थान की तरफ वो भागे हैं तो एक तरीके से अब ही तमाम जो नेटिव राज हैं चाहे हरियाना की बात की जाए या फिर दिल्ली की बात की जाए यहां पर तमाम पुलिस को अलट करा गया है कि जो हमला वर्त हैं वो भाग न पाए या कोई वो ऐसी जगे सेल्टर ना ले पाए कि उन्हें धूड़ना मुश्किल हो जाए और शुरुबात में सब्सक्राइब के बाद ही जो पूरी लार्ज कॉंस्प्रेसी है उसका खुलासा होगा कि कि किस तरह से इनको टास्क दिया गया था क्योंकि पंजाब में जो मॉड़ा साच कर चल रही है अरुन उस पर कौर करना काफी जरूरी है वो ना केबल गैंगिस्टरों के लिए इस् के बाद उन्हें सीमा पार से ह्रौई ना रही है उसके खेप देखे उन्से जो वेपन्स हैं उसकी अदला बदली कराई जा रही है उन्हें सप्लाई करा जा रहा है यह गैंगईश्टर्स सबसे ज्छादा मॉर्डर अपना रहे है और यहीं बज़े hart लारिया विस्नों के जुड़ी हर एक कड़ी को खंगालने की कोशिश पंजाब पुलिस कर रही है सिद्धू मुसेवाला और उनकी हत्या से जुड़ी टॉप तेन खबरों के लिए चलते हैं इस्टूडियो हमारी सयोगी है वहां पर रीमा प्रसाद वो सिद्धू मुसेवाला और उनकी हत्याकान से जुड़ी दस बड़ी खबरों के साथ तयार है वागे इस वक्त हम आपको दिखाते हैं सिद्धू मुसेवाला से जुड़ी हुई दस बड़ी खबरे यानि मुसेवाला टॉप टैन पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला के हत्या में बदमाशों ने A9-94 राइफल का इस्तमाल किया था हमने वाली जगत से जाच टीम को A9-94 को तीन गोलियों की खोके मिले हैं ये पहली दफा है जब बदमाशों ने पंजाब में किसी बारदात को अंजाम दे निकलिस बंदू का इस्तमाल किया है सिद्धू मुसेवाला के हत्या के बाद उनके पिता ने पंजाब सरकार को एक चट्टे लिखकर इस घर्टा की CBI या फिर N.I. इसे जाच करवाने की बारद की बारद है कि पंजाब पुलस बहुत जल्द ही लॉरंस मिष्णो इसे पूस्ताच कर सकती है और उसे पूस्ताच के लिए तेहार जेल में तेहार जेल से पंजाब लाया जा सकता है मोसे वाला पर एक दिन पहले हुए हमले का एकसी सिटे वीडियो भी सामने आ चुका इस वीडियो में फाइरिंग की आवास सुनाई देने के बाद दोग भात से बेना चलाए सुतुमों से वाला पर बनमाशों ने 30 राउंड गोडिया चलाई जिसमे उनकी गाड़ी के अंदर ही मौत हो गई यह हमला कितना भयानक था इसका अंदाजा उनकी गाड़ी को देखकर ही लगाया जा सकता है उनकी गाड़ी में कई गोरियों के निशान है जबकि काच भी बिख्राव हुआ है हट्या के बाद दोगनाशों को पकड़ने के लिए जांच तेज कर देगे हैं सुमूतों को इकठा करने के लिए आसुबा से ही फॉरेंसिक एक्सपर्ट गाड़ी की जांच करने के पहले और बारीकी से मुसावाला की गाड़ी की जांच मुसेवाला की अत्या में जिस गाड़ी का इस्तमाल किया गया जांच में उसके नंबर प्लेट भी फरजी पाई गयी पूसे वाला की अतिया से चीख पहले उनके गाड़ी का वीडियो सामने आ चुका है मुसे वाला की गाड़ी एक तड़क से गोजरती दिखाई थी जब की दावा किया जा रहा है किसी सीटीवे में दिखाई दे रही सतेज गाड़ी में हम लावर बैठे थे जिन्होंने इसी सड़क पर थोड़ा आगे जाकर उनके अतिया कर दी तो सिद्धू मुसे वाला मुर्डर केस के बाद कई सवाल उठकडे हुए है सवाल ये कि क्या पंजाब अब एक गैंगवार की तरफ आगे बढ़ रहा है क्या देश और दुनिया के कड़ी कई बड़े गैंगस्टर का ठिकाना पंजाब बन चुका है क्या शार्प सूटर पंजाब में गूम रहे हैं किस तरह से यहां से लेके कैनडा तक इस हत्याकांड की कड़ियां जुड रही है इन सब बातों का जवाब तलाशती हमारी एक पांज थियूरी की रिपोर्ट रिमा प्रसाद में तयार की है चलिए सीवे चलते हैं स्टूडियो जिसमें सिद्धू मुसेवाला मर्डर केस की पांज थियूरी लेकर तयार है रिमा प्रसाद मुसेवाला की हत्या के पीछे कौँ विश्णोई गैंग ने मुसेवाला को मारा गैंग वार में गई मुसेवाला की जाँ मुसेवाला की हत्या का कनाडा कनेक्शन अपने गानों से गन कल्चर को बढ़ावा देने वाले मुसेवाला ने कभी नहीं सोचा होगा कि एक दिन ऐसी ही गन से उनकी मौत होगी रिल लाइफ में हाथों में बंदूक लेकर हीरो की तरहें देखने वाले सिद्धू मुसेवाला की मौत के बाद कई थ्योरी सामने आई हैं सवाल उठ रहे हैं कि हत्या से एक दिन पहले पंजाब पुलिस ने उनकी सुरक्षा क्यों हटाई मुसेवाला की सुरक्षा में लगाए गए दो कमांडो हत्या के वक्त कहां थी मुसेवाला के पास बुलेट प्रूफ कार क्यों नहीं थी साफ है उनकी हत्या साज़श के तहट हुई लेकिन इसके पीछे की थियोरी क्या है आकर क्यों पंजाब के सिंगर को दिन दहाडे गोलियों से बून दिया गया पहली थियोरी हत्या के पीछे गैंग वार सूत्रों के हवाले से न्यूज एटीन के पास एक्सक्रूजिव जानकारी मिली है कि सिद्धु मुसेवाला के मर्डर का ओडर दिल्ली के तिहार जेल से आया है तिहार जेल में बंद गैंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई ने वर्चुल नंबर से कनाड़ा में मौजूद गैंग्स्टर गोल्डी बरार से बात की वर्चुल नंबर से कई बार दोनों के बीच बात्चित की जानकारी सामने आ रही है अत्या के तीन घंटे बाद गोल्डी बरार ने सोशल मेडिया पर अत्या के जिम्मधारी ली पंजाब के डीजीपी ने भी अत्या के पीछे गैंग वार के अशंका जताई है एक इंटर गैंग राइवल्री का केस लगता है लॉरेंस विष्णोई गैंग का इसमें हाथ है और इसकी जिम्मेदारी जो है वो लखी उन्होंने ले ली है उनकी गैंग के कैनेडा से केस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है सीएम साब के आदेश पर एक S.I.T. बनाने के लिए आईजी रेंज को मेरी तरफ से कह दिया गया है नियूज 18 के पास लॉरेंस विष्णोई का डॉजियर है जिसमें उसके क्राइम के पूरी कुंडली है मुसेवाला के मर्डर के बाद पंजाब में गैंग वार का डर पुलिस जता रही है क्योंकि डॉजियर में गैंग्स्टर लखी पट्याल का संबंद बबर खालसा से बताया जा रहा है ये गैंग विश्णोई गैंग से भी मजबूत बताया जा रहा है जो जियर में रिंदा कभी जिक्र है रिंदा इस वक्त पाकिस्तान में मजूद है दूसरी थियोरी हत्या के पीछे निजी दुश्मन मुसेवाला की जिस तरह से फ्लैंड तरीके से हत्या की गई उससे अंदाजा लगाए जा रहा है कि हमलावरों ने टार्गेट करके वारदात को अंजाम दिया निउस एटीन के पास एक्स्क्लूजिव खबर है कि सिद्धू मुसेवाला गैंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई के निशाने पर थी इसकी वजह से दोनों के बीच निजी दश्मनी बताई जा रही है सिद्धू मुसेवाला विश्णोई गैंग के विरोधी कैम को सपोर्ट कर रहे थी ये बात विश्णोई गैंग को खटक रही थी इसी वजह से सिद्धू मुसेवाला लॉरेंस विश्णोई गैंक के निशाने पर थी तीसरी थियोरी आपनों नहीं ली जान सिद्धू मुसेवाला की जब हत्या हुई उस वक्त उनके पास कमांडो नहीं थी जबकि पंजाब पुलिस ने उन्हें दू कमांडो दिये थी मुसेवाला के पास एक बुलेट प्रूफ गाड़ी थी लेकिन हत्या के समय वो जीब पर सवार थे उनके पास ड्राइवर भी नहीं थे वो खुद जीब चला रहे थे ऐसे में कहा जा रहा है मुसेवाला के अपनों ने ही उनकी सुरक्षा से जोड़ी सभी जानकारी विरोधी गैंक को दी चौती थियोरी गन कल्चर की वजह से जान गई निंजा लाइसेंस गीत लिक कर करियर की शरवात करने वाले मुसेवाला अपने गानों को लेकर कई वार विवादों में घे मुसेवाला पर गानों में गन कल्चर को बढ़ावा देने कारोप शुरू से लगते रहे हैं सोशल मेडिया पर उनके एक करोड से जादा पैन फालोवर हैं अपने वीडियो सौग में भी उनके हाथों में बंदूक रहती थी न्यूज एटीन से बाचीत करते हुए उन्होंने बंदूक को खराब मानने से इनकार कर दिया था बार-बार लोग कहते हैं कि जब आप गन कल्चर को प्रमोट कर रहे हो अगर इतनी बड़ी है गन तो सरकार लाइसेंस क्यों देती है मैं यही पूछना चाहता हूं उसका पता होना चाहिए कहां पर यूज करनी है कहां पर नहीं उसकरनी है कौन सी बात हमारे हाक में है कौन सी खिलाव है तो यह आप से वोटर पूछनी रहें कौन सी मैं तो चाहता हूं कि मुझसे पूछें आइविल क्लियर ओधा तेंग्स मैं उनको बताओंगा बताओ अगर ये इतनी बुरी है तो गुरु साहबाने हमारे पांच करकारों में है तरी साब क्यों रही है ये हमारे धरम का हमारे खमारा धर्म में से हमारे शीर का हिस्सा मानता है So क्योंडी है? अगर आर्मी के पास हथ्यार हैं वो एक पर्पस के लिए हूँ है अगर वो ही आर्मी हमारे लोगों पे तान दे तो that's a bad thing उनके पास पर्पस है सेफ्टी के लिए तो गंस का बेसिकली जो रिजन है रखने का वो सेफटी है फसन सेफटी है पांचवी थियोरी कहां से आई एन-94 पंजाब में ऐसा पहली बार हुआ है कि हाई प्रोफाइल मर्डर के लिए एन-94 जैसे खतरनाख हत्यार का इस्तेमाल हुआ है ऐसे में सवाल पंजाब पुलिस पर उठते हैं आखिर एन-94 जैसे खतरनाख हत्यार पंजाब में कैसे पहुँचे ये किस रास्ते से पंजाब में आए और ये हत्यार गैंग्स्टर तक कैसे पहुँचे